संदीप महेश्वरी और डॉक्टर विवेक बिंदरा के बीच पिछले साल दिसंबर 2030 में शुरू हुआ विवाद अभी भी थमने का नाम नहीं ले रहा यूटूब विडियो से शुरू हुआ ये मामलाज को टक जा पूचा इतने महनों से दोनों ही पक्षों की तरब से कोई भी ओफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आया लेकिन हाल ही में डॉक्टर विवेक बिंदरा ने एक प्रेस कॉनफरेंस कर और फिर यूटूब पर वीडियो डाल कर अपना पक्ष और पूरा मामला जनता के सामने रखा है इस वीडियो में उन्होंने क्या कहा है ये जानने से पहले आये जानते है कि असल में पूरा मामला क्या है अपलोट किये गे जिसमें डॉक्टर बिंद्रा पर गुमरह करने का आरूप लगाया जा रहा है इतना ही नहीं संदीब माहिश्वरी की ओर से स्टॉप विवेक बिंद्रा और बिक स्कैम एक्सपोर्ट जैसे कैमपेण भी चलाएगे जिसमें डॉक्टर बिंद्रा के बिजनेस और सामाज छवी को काफी नुक्सान हो रहा था इस तरह के नेगेटिव कैमपेण को अपने खिलाब होते देख डॉक्टर बिंद्रा ने संदीब माहिश्वरी के खिलाब फरिदाबाद कोर्ट में मान हानिका केस दायर किया था फरिदाबाद कोट ने डॉक्टर विवेक बिन्रा और संदीप माहिश्वरी दोनों को ही एक दूसरे के खिलाप सारवजनिक रूप से कुछ भी बोलने पर रोक लगा दी इस वीडियो में डॉक्टर विवेक बिन्रा ने संदीप माहिश्वरी द्वारा लगाए गए प्रत्यकारोप का जवाब दिया है और साथ ही उन्हें आमने सामने आकर बात करने का आमंतर्ण भी दिया है देखा जाए तो संदीप माहिश्वरी की मुसिबते बढ़ती जा रही है उन पर कोट द्वारा लगाए गए प्रतिबंध पर अभी भी जारी है वो अब भी डॉक्टर विवेक बिंदरा के खिलाब कुछ भी ऐसा नहीं बोल सकते जो उनकी सामाजिक चवी या उनके बिजनेस पर बुरा प्रभाव डाले इस तरह से देखा जाए तो अब यह पूरा मामला डॉक्टर विवेक बिंदरा के पक्ष में जाता हुआ आज सब के सामने टेलिविजन पे निउस चैनल पे प्रिंट पे ये क्लियर कर देते हैं तीन स्टेप है पहले स्टेप है क्वालिटी ऑफ सेल्स जैसे ही कोई सेल्स हुई हमारे टीम से फोन जाता है और पूछता है कि क्या आपको पौलिसी और प्रॉसेस पूरा समझ में आ बावजूद भी आपको अच्छा नहीं लगा और आपको लगा आपके काम का नहीं है तो भी रिफंड कर दिया आता है और तीसरा 100 दिन का MBZ प्रोसेस है